नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kb electrical maintenance में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं industrial top के कनेक्शन कि industrial top के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं। और ये जो टॉप होते हैं वो ज़्यादातर इंडस्ट्री में ही यूज़ होते हैं या फिर जो हमारे घर में एसी वगैरह होते हैं उसमें भी हम इसका यूज़ कर लेते हैं। तो इसके कनेक्शन कैसे किए जाते हैं वो हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि इसके कनेक्शन है वो किसी प्रैक्टिकल में आपसे पूछ लिए जा सकते हैं, जिससे आप अगर आपने देखा नहीं है, कनेक्शन नहीं देखा तो आप इसके कनेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये टॉप होता है, industrial top होता है, जैसे हमारे घरों में फाइव पिन टॉप होता है, इसी प्रकार से ये भी टॉप है और ये इंडस्ट्री में यूज़ होता है। जो बड़ी बड़ी मशीन होती हैं उसमें इसका यूज़ किया जाता है, जिससे इसके जो पिन्स होती हैं वो दोनों कवर में बंद होती हैं, बाहर भी कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देता है। और ये जो केबल होती है, इस प्रकार की केबल जो भी आपकी इक्विपमेंट है या मशीन है उसमें इस प्रकार की केबल आपको मिलेगी और उसको आपको इस टॉप में कनेक्ट करना होगा। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, ये दोनों न्यूट्रल ब्लैक और जो रेड वायर है फेस और न्यूट्रल, इसको हमने थोड़ा छोटा काटा हुआ है और इसके बाद जो अर्थिंग वाला वायर है उसको थोड़ा लंबा रखा है। तो इस प्रकार से आपको थोड़ा इसके जो न्यूट्रल फेस है उसको छोटा काटना है और जो अर्थिंग है उसको थोड़ा लंबा करना है। और इसके बाद जो टॉप में जो एक स्क्रू लगा हुआ है, इस स्क्रू को आपको खोल लेना होगा। जैसे आप इसको खोलेंगे तो इसका जो कनेक्शन कॉन्टैक्ट है ये बाहर आ जाएंगे। देखिए इस प्रकार से बाहर आ जाएंगे और इसमें ये बाशर लगा होता है, तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये बाशर आपको गुम नहीं करना है, इससे अच्छे से कनेक्ट होता है हमारा जो अर्थिंग है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसकी जो नोब है इसको अंदर डाल लेना होगा वायर के। तो ये वायर है जो मशीन में कनेक्ट रहेगा, तो ये आपको पहले इसको नोब को डालना होगा और फिर ये वायर है इस टॉप के अंदर, जो आपकी टॉप की बॉडी है इसके अंदर डाल लेना होगा और इसको वायर को है आप थोड़ा ऊपर निकाल लें, बाहर निकालें, जिससे आप उसके कनेक्शन को अच्छे से कर सकें। तो देखिए यहाँ पर मार्किंग होगी कि यहाँ पर हमें फेस देना है, लाइन लिखा हुआ है एल, और यहाँ पर न्यूट्रल देना है और ये ऊपर की साइड है वहाँ पर अर्थिंग को कनेक्ट करना है। तो देखिए लाइन आप इस साइड है, अगर आप सीधा करेंगे तो राइट हैंड पर इसका जो फेस वायर है वो कनेक्ट होना है और जो लेफ्ट साइड पर है उस वहाँ पर आपको न्यूट्रल कनेक्ट करना है। तो देखिए वायर को भी आपको इस प्रकार से छीलना है कि जो आपका कनेक्टर है उसके अंदर जो इंसुलेशन ना जाए और इंसुलेशन बाहर तक रहे, कि बाहर भी कोई भी जो हमारा वायर है वो नहा बाहर नहा निकला रहे। तो इसीलिए आपको वायर को इस प्रकार से छीलना है कि जो आपका इंसुलेशन है वो पूरी तरह से बाहर से उसको कवर कर सके, कोई भी वायर है आपका बाहर ना निकला रहे किसी भी कनेक्टर से। तो आपको इस प्रकार से वायर को छील के और इसको अच्छे से टाइट करना है, क्योंकि आपको पता है कि इसमें बहुत ज़्यादा लोड होता है। तो इस हिसाब से आपको इसको बहुत जितना आपसे हो सके उतने अच्छे से आप इसको टाइट करें, बिल्कुल भी लूज़ इसको नहीं रहने दें। और इसके बाद आती है जो अर्थिंग है, तो देखिए यहाँ पर एक छोटा सा आपको होल दिखेगा, तो उस होल में आपको ये जो वायर है उसको इस प्रकार से डाल देना होगा। इसको आपको थोड़ा इंसुलेशन है उसको ज़्यादा छीलना होगा।
और इस प्रकार से डाल के यहाँ पर आपको जो आगे वाला जो होल है उसके साइड को इस प्रकार से मोड़ देना होगा। जब आप इस प्रकार से इसको मोड़ देंगे और उसके बाद जो आपकी जो कनेक्टर बॉडी है, जो कनेक्टर बॉडी है उसको आपको टॉप के अंदर रखना होगा। इस प्रकार से वायर को खींचेंगे तो ये यहाँ पर अंदर फिक्स हो जाएगी। और उसके बाद जो आपका स्क्रू है उसके लिए वहाँ पर जगह है तो वहाँ पर आपको इसको टाइट कर देना है, जिससे आपकी जो कनेक्टर बॉडी है वो जो आपका टॉप की बॉडी है उसमें फिक्स हो जाएगा। तो देखिए इस प्रकार से बाशर लगा लेना होगा और इसको आप ऐसे प्रेस कर लेंगे, होल के पास रख लेंगे। और जो वायर है आपका, जो अर्थिंग वायर है, उसको जो आपका बाशर था उसके नीचे अच्छे से दबा लेना होगा और उसके बाद आपको इसको अच्छे से टाइट कर देना होगा। तो देख लीजिए आप इसको खींच के भी देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जो वायर है वो इसकी जो स्क्रू था उसके जो बाशर है उससे अच्छी तरह से टाइट हो गया है। और ये जो आपका कवर है, ये जो नोब है, ये आपकी पहले से लगी रहेगी इसमें वायर में और इसको टाइट कर देना है। और इस प्रकार से इसके कनेक्शन होते हैं और आपको इस प्रकार से ये जो टॉप बॉडी होती है उसमें आप इस प्रकार से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से इसके कनेक्शन किए जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ।